हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल TradingBULL में। और चैनल पर अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ऐसी शानदार वीडियो लेके आता रहता हूं। और दो स्टॉक के बारे में बात करूंगा, दोनों एक ही सेक्टर के स्टॉक हैं। और भाई दोनों में आग लग रखी थी दो तीन दिनों से, और आग भाई आज थोड़ी ठंडी हुई है। और पूरा बताऊंगा क्या करना है, और ये भी बताऊंगा भाई क्यों लगी थी इसमें आग। और बात करें उससे पहले गिरावट की, तो देख सकते हैं पहला स्टॉक है हैग, और चार परसेंट की गिरावट थी इसमें, दो हज़ार दो सौ बहत्तर रुपये क्लोजिंग थी। Market cap small cap company है, डिविडेंड डील भाई एक परसेंट की है, ठीक ठाक डिविडेंड डील यील्ड है। और डिलीवरी कोई खास नहीं, चौदह परसेंट की डिलीवरी हुई है। और दूसरा स्टॉक है भाई GRAPHITE INDIA, और ये भाई तीन परसेंट के समथिंग गिरा था, छः सौ बहत्तर रुपये इसकी क्लोजिंग थी। ये भी स्मॉल कैप कंपनी है, डिविडेंड डील इसकी zero point three zero percent है। और ये भी भाई काफ़ी ऐसी एवरेज डिलीवरी हुई चौदह परसेंट की इसमें भी। और अब बात करेंगे भाई हैग के रिटर्न की, तो भाई दो आप एक वन वीक में देख सकते हैं पचास परसेंट इसने कर दिया है वन वीक में। और अगर लंबी दूरी के रिटर्न की बात करें तो एक साल में दो सौ उनहत्तर परसेंट के रिटर्न है, रिटर्न ठीक है। और उससे भी अगर लंबी दूरी के रिटर्न की बात करेंगे तो चौदह सौ छियालीस परसेंट के रिटर्न है। ऑल तो भाई पाँच हज़ार टच कर चुका है ये अक्टूबर और नवंबर के बीच में आप देखेंगे तो भाई ये पाँच हज़ार तक जा चुका है। और उसके बाद से भाई कोरोना के टाइम ये छः सौ रुपये के समथिंग भी गया था बीच में। और अगर बात करें भाई इसकी जो फाइनेंशियल ग्रोथ है, तो भाई ग्रोथ मुझे आ, कोई ज़्यादा खास नहीं लगी। कभी भाई किसी साल बहुत ज़्यादा हो जाती है तो भाई उस साल स्टॉक भी भाग जाता है, और किसी साल बहुत कम होती है तो भाई स्टॉक भी गिर जाता है। आप देखेंगे दो हज़ार अठारह में कितने अच्छे रेवेन्यू बढ़े हैं, और उन्नीस में भी बढ़े हैं, और बीस में भी हैं, और सत्रह में कितने कम है, सोलह में कितने कम है। नेट इनकम आप देखेंगे तो भाई सत्रह में निगेटिव में थी, और अठारह में देखिए कितनी एक हज़ार करोड़ के समथिंग है। फिर भाई उन्नीस में और ज़्यादा बढ़ गई, और बीस में देखेंगे तो भाई बहुत फिर कम हो गई। तो भाई ये ऐसे स्टॉक हैं भाई, इनको कुछ कहा नहीं जा सकता। आ, कभी भाई पैसा ये सौ गुना भी कर सकते हैं और पैसा जीरो भी कर सकते हैं, तो ये तो भाई रिस्क रहता है इन स्टॉकों में। और अब बात करेंगे भाई आ, इसकी graphite की, तो graphite आप देखेंगे तो वन वीक में छब्बीस परसेंट के रिटर्न दिखा रहा है। बात करें इसके एक साल के रिटर्न की, तो एक साल में आप देखेंगे भाई तीन सौ चौदह परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न है। आपके एक लाख को बना दिया चार लाख चौदह हज़ार रुपये, तो ठीक ठाक रिटर्न है एक साल के भीतर। और अगर भाई लंबी दूरी के रिटर्न की बात करेंगे तो सात सौ निन्यानवे परसेंट के रिटर्न है, और इसका भी हाई था भाई ग्यारह सौ सत्ताईस रुपये। और सेम स्टॉक है भाई, सेम तरीके से ही चलते हैं। ये भी भाई उसी समय अठारह उन्नीस के बीच की जो बात थी उसी समय भाई ग्यारह सौ सत्ताईस का इसने हाई बनाया था, और आ, सेम तरीके से ये भागते हैं स्टॉक। और आ, अब बात कर लेते हैं भाई इसकी फाइनेंशियल ग्रोथ की, तो ग्रोथ इसकी भी आप देख सकते हैं उसी तरीके से इसकी ग्रोथ भी चल रही है। दो हज़ार अठारह उन्नीस में शानदार ग्रोथ हुई थी, आप देख सकते हैं रेवेन्यू और नेट इनकम कितनी बढ़ी थी। और भाई दो हज़ार बीस में रेवेन्यू भी इसके कम हुए हैं, और देख सकते हैं नेट इनकम भी कम हुई है। तो भाई अप डाउन अप डाउन चलते रहते हैं इन स्टॉक्स में। अच्छा अब मैं बताऊंगा भाई ये कंपनियां दोनों क्यों भागी, और क्योंकि भाई ये बनाती हैं ग्रेफाइट इलेक्ट्रोड, और ग्रेफाइट इलेक्ट्रोड हैक भी बनाती है और ग्रेफाइट दोनों ही बनाती हैं। और ये जो ग्रेफाइट इलेक्ट्रोड होता है ये भाई यूज होता है स्टील मेकिंग में। और जिस तरीके से आपने देखा होगा स्टील मेकिंग कंपनी है Tata steel, J S J S W steel किस तरीके से भागी है, टाटा स्टील कितना भाई रॉकेट हो रखा है, उसी तरीके से डिमांड इनकी भी बढ़ी है, इसीलिए ये स्टॉक भागे हैं दोनों, हैक और भाई ये अपना ग्रेफाइट। और अभी भाई ये खतरे से खाली बिल्कुल नहीं है, न्यूज बेस ये भागे हैं तो भाई खतरे से खाली बिल्कुल भी नहीं है। आप यहाँ पर बिल्कुल भी खरीदेंगे तो फंस जाएंगे। तो अगर आपको भाई अगर खरीदना ही है तो भाई वेट करिए ठंडे होने का, और ठंडा होगा तो इसका बाइंग लेवल मैं बताऊंगा। और अभी के लिए मैं यही कहूँगा भाई इससे दूर रहें, क्यों अपना ब्लड प्रेशर बढ़ाएंगे भाई इसे खरीद के, क्योंकि भाई इसका कोई पता नहीं, अगर ये न्यूज़ थोड़ी ठंडी हो गई तो यही हो सकता है गिर जाए फिर ये स्टॉक। तो आपको रहना है भाई ऐसे स्टॉक से थोड़ा सा दूरी बना के रखना है। अगर भाई आप चैन से भाई अपना आ, शेयर मार्केट में काम करना चाहते हैं, नहीं भाई रातों की नींद गायब हो जाएगी आपकी। और आ, बात करें अगर भाई ग्रेफाइट की, तो ये भी सेम आप देख सकते हैं, इसी समय सेम भागा है उसी तरीके से जैसे ये भागा है। तो आपको क्या करना है, पेशेंस रखना है। और अगर आप लेना ही चाहते हैं तो भाई इसको ठंडा होने दें, ठंडा होने के बाद मैं बाइंग लेवल बताऊंगा, तब भाई आप इसको खरीदना। और अभी भाई अगर आप खरीदेंगे तो फंस जाएंगे और फिर आप पैनिक में आप इसको सेल कर देंगे और लॉस में निकलेंगे। तो भाई अभी दूर रहना है इन स्टॉक से, और अगर आप इन्हें अपनी वॉच लिस्ट में लगा लें तो भाई इनको ट्रैक कर सकते हैं, और बाकी वो आपकी मर्जी रही। अगर आप खरीदना चाहें तो आप इस प्राइस पे भी खरीद लें भाई, मेरे मेरे को तो कोई इसमें लॉस होगा नहीं। और मैं चाहता हूँ कि भाई रिटेल इन्वेस्टर बचे रहें और भाई रिटेल इन्वेस्टर फंसे ना, तो यही मेरी भाई स्ट्रेटजी रहती है। और इसीलिए मैंने सोचा कि भाई वीडियो बनाता हूं और आ, कुछ अवेयरनेस पहुंचेगी भाई रिटेल इन्वेस्टर तक भी और उनको फ़ायदा होगा। और आ, वीडियो भाई अच्छी लग जाए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, घंटी भी बजा देना। और जय हिंद दोस्तों।